नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ टमाटर के झुलसा रोग के बारे में। इसे ब्लाइट भी बोलते हैं या हम बोल सकते हैं कि ये टमाटर का सबसे बड़ा दुश्मन है। ये टमाटर की फसल को दो दिन में नष्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस रोग को आप पहचाने कैसे हैं। इस रोग की पहचान क्या है, आपको कैसे पता चले कि आपके खेत में झुलसा रोग या ब्लाइट आ चुका है। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं, ये वीडियो इस तरह के पहली बार देख रहे हैं मेरे वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं एग्रीकल्चर से संबंधित जानकारी आप तक पहुंचा सकूं। तो दोस्तों, ये बीमारी जो झुलसा बीमारी है, ये दो तरह की होती है। एक होती है अगेती झुलसा और दूसरी होती है पछेती झुलसा। तो इसकी पहचान ये है कि अगेती झुलसा जो है, इसमें बीच में, पौधे के बीच में ये गोल से धब्बे बनते हैं, सर्कल बनते हैं, गोल गोल ये धब्बे आप देख पा रहे होंगे मेरे हाथ में जो है। अगर आप थोड़ा सा कैमरे को जूम करेंगे तो ये गोल धब्बे बीच में इसमें बनते जाते हैं और फिर ये बाहर की तरफ ये पत्तियाँ ऐसी मुरझा जाती हैं, मुरझाने लगती हैं और जल जाती हैं, इस तरह की होती हैं। और ये पौधे की निचली पत्तियों पर जो आप देख पा रहे होंगे कि जैसे ये पौधा है तो इसकी निचली पत्तियों पर ये बीमारी सबसे पहले अटैक करती है। इसके बाद में दूसरी भी, जो दूसरा बोल रहा हूँ मैं, वो है पछेती झुलसा। पछेती झुलसा में होता है ये है कि जैसे आप इस पत्ती को देख पा रहे होंगे तो ये किनारे से झुलसना शुरू करती हैं पत्तियाँ और धीरे-धीरे अंदर की तरफ बढ़ती जाती हैं और ये पूरी पत्ती इन दोनों बीमारी में, अगेती झुलसा और पछेती झुलसा में इस तरह से पूरी पत्ती ये ख़त्म हो जाती है। बिल्कुल ये पत्ती जल चुकी है और ये तने पर भी ये आने लगता है। ये बीमारी तने के ऊपर आ गई है, ये आप देख पा रहे होंगे तने के ऊपर ये बीमारी आ चुकी है और फिर फल के ऊपर आ जाती है और इस तरह से ये पूरे पौधे को जला देती है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये इस, इस टमाटर के ब्लाइट झुलसा जिसे बोलते हैं उसकी ये पहचान है। और अब इसके बारे में मैं आगे ये बताना चाहता हूँ कि ये तो इसका आप पहचान लेंगे कि ये आपके खेत में आ चुका है। अब ये आता कब है? जैसे आप देख रहे हैं कि ये नमी वाले मौसम में आता है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहती है, बादल हो रहे होते हैं, बरसात होने वाली होती है, तो इस तरह के उसमें मौसम में मॉइस्चर वाले उसमें बहुत तेज़ी से आती है और ये दो दिन में भी आपकी फसल को नष्ट कर देती है। तो इसलिए जागरूक रहें, जल्दी से तुरंत पहचानें कि ये झुलसा आ गया है, अगेती झुलसा है या पछेती झुलसा है, और उसका तुरंत नियंत्रण करने की कोशिश करें जिससे आपकी फसल पूरी बच सकती है, सुरक्षित रह सकती है। तो दोस्तों, अभी हमने जैसे पहचान की बात करी कि इस बीमारी को पहचाने कैसे, अगली बात आती है कि इसका नियंत्रण सबसे मुख्य बात है। तो इसमें मैं आपको सुझाव दूंगा कि एक केब्रियो टॉप करके फंजीसाइड है, जो कि जिस पे ग्रीन का निशान बना हुआ है, जो प्रकृति के लिए भी ज़्यादा नुकसानदायक नहीं है। आप इसको एक ग्राम एक लीटर पानी में, यानी कि आपका जो पंद्रह लीटर का पंप है उसमें पंद्रह ग्राम मिलाकर फसल के ऊपर, टमाटर की फसल के ऊपर छिड़काव करेंगे तो ये पूरी तरह से अगेती झुलसा और पचेती झुलसा दोनों को नियंत्रण करेगी। और इसका मैं आपको सुझाव देना चाहूँगा कि 15-15 दिन के अंतर से एक बार आने के बाद में इस पे करते रहें तो आपकी फसल को बिल्कुल नुकसान नहीं होगा और आपको बहुत अच्छा इसका नियंत्रण मिलेगा। दूसरा, या आप जैसे ये रिडोमिल गोल्ड है, इसको भी आप उपयोग कर सकते हैं। इसकी मात्रा भी सेम रहेगी, एक ग्राम एक लीटर पानी में मिलाकर, यानी कि पंद्रह लीटर का जो पंप है उसमें पंद्रह ग्राम ये दवाई डाल के पंद्रह दिन के अंतर से आप छिड़काव करते रहेंगे तो आपकी फसल पर बहुत अच्छे से ये नियंत्रित हो जाएगी और कोई नुकसान नहीं होगा। आप पूरा प्रोडक्शन आप ले सकते हैं और टमाटर से आप बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों।